सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए हमारे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए।
शुरू का रैंक है। एक चार्ट के माध्यम से हम आपको कुछ दिखाना चाह रहे हैं। अगर ये बात आपको समझ में आ गया तो आप मेहनत से कभी जिंदगी में पीछे नहीं हटे-, हटेंगे। ये मैं पहले भी बता चुका हूं, जो लोग नए आए हैं उनके लिए है ये। देखो साथियों, इसको हम रैंक मान लेते हैं। ये हमारा ब्रॉन्ज हो गया, सिल्वर रैंक हो गया, गोल्ड रैंक हो गया, प्लेटिनम रैंक हो गया, डायमंड रैंक हो गया, और डायमंड के बाद वाला रैंक ये हो गया, डायमंड के बाद वाला रैंक नेक्स्ट। इस पे मैं एक तीर लगा रहा हूं, आप समझिएगा, सिर्फ समझाने के लिए। और ये जो पार्ट है ना, ये, ये जो पूरा पार्ट है, ये, ये समझ लो आपके समझाने के लिए बताना चाह रहे हैं, बस ध्यान से देखना। ये जो पूरा पार्ट है, ये है पूरा पार्ट, ये है क्या है भाई, ये
रैंक है।
मेहनत। और इधर का जो ये पूरा पार्ट है ना सर, ये पैसों से भरा है,
इधर फल है सर।
ये है आपका पैसा, इनकम। आप समझना सर, अब यही कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, बस ध्यान समझना। देखो अभी आपने बिजनेस शुरुआत किया है, यहाँ पे क्या किया है,
शुरुआत।
स्टार्ट नाउ, यहां से आपने शुरू किया और यह है हमारा सफर। पहला सफर हमारा क्या था सर, पहला पड़ाव
ब्रॉन्ज।
ब्रोंज। यहां आने का मतलब ब्रोंज पे आ गए तो ब्रोंज पे एक छोटी इनकम आ जाती है, पर जो आपने मेहनत किया वो इतना मेहनत किया सर, समझ में आ रहा है? मेहनत आपने इतना किया और पैसा आपको इतना मिला।
Yes sir.
नेक्स्ट, ब्रॉन्ज के बाद कौन सा रैंक आ जाता है?
Silver.
सिल्वर।
सिल्वर रैंक पे आप इतनी मेहनत करते हैं और इनकम कितना आया?
थोड़ा बड़ा।
अगला रैंक आपने ले लिया गोल्ड। अगर यही लाइन से भी समझे तो गोल्ड पे देखना सर, हमारी मेहनत थोड़ा कम हुआ यहाँ के मुकाबले और इनकम बढ़ा। <clears throat> कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि नहीं?
Yes sir.
Yes
यस सर, समझ में आ रहा है सर जी।
अगला रैंक कौन सा है साहब?
प्लेटिनम।
Platinum.
प्लेटिनियम।
प्लेटिनम रैंक पे आप देखना सर, हमारी मेहनत एकदम और कम हुआ और इनकम
लाखों में।
बढ़ गया सर।
अब प्लेटिनम बनने के बाद इतनी बड़ी इनकम क्यों आती है? क्योंकि एक प्लेटिनम डायरेक्टर की पांच लाख रुपया तो फंड आ जाता है। कौन सा फंड?
प्लेटिनम से
Car fund.
Car fund sir.
और गोल्ड रैंक पे जो हम लोग देखे कि यहाँ पे कम थोड़ा मेहनत लगता है, पैसा ज्यादा आता है, इट मीन्स गोल्ड पे क्या मिलता है सर?
Bike
Bike fund.
बाइक फंड एक लाख रुपए।
बाइक रिवार्ड फंड, ये हमें मिलता है गोल्ड रैंक पे। अब प्लेटिनम और गोल्ड के बाद वाला कौन सा रैंक है?
डायमंड.
डायमंड।
इसमें आप
ये कितना है?
पचास लाख।
पचास लाख।
रिवार्ड है।
पचास लाख सर रिवार्ड।
पचास लाख। और two percent per day company turnover की रॉयल्टी, थ्री परसेंट तो रिपर्चेज के ऊपर भी आता है, यानी पचास लाख रुपए दोस्तों। और डायमंड रैंक पे आने के बाद आप देखना दिक्कतें कम हो जाएंगी, मुश्किलें कम हो जाएंगी, पैसे ही पैसा आएगा। ये पैसा आ रहा है, इतना पैसा आ रहा है और मेहनत थोड़ी सी, पैसा इतना। अब देखो नेक्स्ट रैंक कौन सा है?
ब्लू डायमंड का।
Blue diamond.
ब्लू डायमंड, रॉयल डायमंड, जो भी कह लीजिए। अगला रैंक डायमंड के बाद वाला, डायमंड के बाद वाले रैंक पे क्या है?
ब्लू डायमंड, ब्लू डायमंड।
एक करोड़ रिवार्ड।
पैसा।
पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा, केवल पैसा पैसा है,
काम तो है ही नहीं।
केवल पैसा पैसा है साहब। <clears throat> जब आप बनेंगे नेक्स्ट रैंक रॉयल डायमंड या अगला, अभी उसका नाम और भी कुछ हो सकता है, वो तो नाम ही है, नाम अपना कंपनी एडिट कर सकती है। इस रैंक पे आने के बाद देखो क्या है, एक करोड़ रुपया ये। तो आप ऐसे कितने लीडर चाहते हैं साहब कि इस रैंक पे आए? अब इस रैंक पे हम चाहते आए, इस रैंक पे हम चाहते आए, इस रैंक पे हम
यस। यस सर।
यस यस।
चाहते आए, पर माय डियर फ्रेंड ये जो ये जो बड़ा दर्द है ना, ये इधर छोटे रैंक पे ही तो मिलेगा। जब आप ब्रॉन्ज बनेंगे, जब आप सिल्वर बनेंगे, जब आप गोल्ड बनेंगे, तभी इधर ज्यादा दर्द मिलेगा। यहाँ आने के बाद तो आपको पैसा मिलेगा कि दर्द मिलेगा साहब?
पैसा
आएगा सर।
ऊपर के रैंक पे आने के बाद इधर दर्द नहीं मिलेगा, एक ही चीज मिलेगा, वो क्या है?
मनी ही मनी, पैसा ही पैसा।
सर रुपया है रुपया।
तब वही गाना गाना, वो गाना गाइएगा, पैसा पैसा।
करते हो।
क्यों?
हाँ
<laughs> पैसा पैसा करते हो, पैसे से क्यों डरते हो?
यस, वो गाना गाइएगा दोस्त। जो जो लोग समझदार लोग हैं वो गाना जो लोग जो लोग सुने होंगे वो गा लीजिएगा। अपन तो इशारा कर दिया है, समझदार के लिए तो इशारे काफी होता है, यस या नो? तो देखना दोस्तों, अब ये आपका माइंडसेट में क्लियर हो जाना चाहिए कि भाई आज हम ब्रॉन्ज रैंक पे हैं, इसलिए हमारी खुद की मेहनत ज्यादा लगेगी। आज हम सिल्वर रैंक पे हैं, गोल्ड रैंक पे हैं, ब्रॉन्ज रैंक पे हैं, तो हमें मेहनत ज्यादा करना है। अब जो यहाँ ज्यादा करने के लिए रेडी है वो इस सफर तक पहुंच जाएगा। जो इधर मेहनत से भाग गया वो ये स्वाद कभी नहीं चख पाएगा। जिंदगी में पैसा कैसे आएगा वो उसको पता ही नहीं चलेगा। कई लोग क्या यही ब्रॉन्ज बन के लुढ़क जाते हैं, सिल्वर बन के लुढ़क जाते हैं, ढरक जाते हैं, गोल्ड बन के भी यस, लेकिन अब तो खैर गोल्ड पे एक लाख रुपए आ रहा है, अब तो आदमी शायद ही महामूर्ख होगा तभी ढरकेगा। लेकिन कई लोगों की आदत होती है ना इधर उधर मुंह मारने की, मार्केट में क्या नया आया है उधर मुंह मार लेंगे, इधर मुंह मार लेंगे, उधर कंपनी ज्वाइन कर लेंगे, इधर कंपनी ज्वाइन कर लेंगे, और इसी चक्कर में धोबी का कुत्ता ना घर का
न घाट का।
हाँ हाँ।
कहीं के नहीं रहते, ना यहाँ के ना वहां के। नाम भी खराब होता, पहचान भी खराब होती, इमेज भी खराब होती। और वो खराब इसलिए हो रहा चूंकि उनके मुंह मारने की आदत है। तो चूंकि अब हम लोग जूम पे हैं, प्रोफेशनल शब्द यूज करना पड़ रहा है ना, एग्जाम्पल बढ़िया बताते हैं आपको। चलो ये हो गया दोस्तों।